Hello dear student, I am going to explain lesson 12 water for life. Okay, page number 64. Dear student, previous video में मैंने इससे पहले के दो पेजेस यानी पेज नंबर 63, 62 एक्सप्लेन किया था, ठीक है ना। तो इस वीडियो में हम आपको पेज नंबर 64 एक्सप्लेन करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक आप सुनिएगा और इसे फॉलो कीजिएगा। फर्स्ट टाइम हम रीडिंग करेंगे, ठीक है ना, उसे आप फॉलो करिए, फिर इसके बाद हम एक्सप्लेन करेंगे। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। Clean and pure water. We should drink clean water. If we drink dirty water it can make us sick. Boiled and filter water is clean and safe for drinking. Water suitable for drinking is called potable water. Fact to know, sea water is not fit for drinking as it is salty. Okay, फिर डाउन साइड में save water. Water is precious, so we should not waste it. Point out one, never leave the tap running while you are brushing your teeth and washing your hand. Use bucket for bathing instead of shower. We use leftover water from bottle and bucket to water the plants. Okay, चलिए अब हम एक्सप्लेन करने चल रहे हैं। Clean and pure water. Clean मतलब साफ एंड प्योर, प्योर मतलब शुद्ध, वाटर मीन्स पानी, साफ और शुद्ध पानी। We should drink clean water, हमें क्लीन वाटर पीना चाहिए, ठीक है ना, मुझे साफ या हमें साफ पानी पीना चाहिए। If we dirty drink dirty water, यदि हम गंदे पानी पीते हैं तो it can make us sick, तो यह हमें बीमार कर सकता है, यह हमें क्या कर सकता है, बीमार कर सकता है। बॉयल्ड एंड फिल्टर यानी उबला हुआ पानी और जो फिल्टर्ड वाटर होता है, ठीक है ना, is clean and safe for drinking, या सा, या साफ होता है और सेफ फॉर ड्रिंकिंग, पीने के लिए भी सुरक्षित होता है। Water suitable for drinking, water suitable for drinking is called potable water, यानी ऐसे पानी जो पीने योग्य हो, ठीक है ना। Water suitable, water suitable for drinking is called potable water, यानी ऐसे वाटर जो पीने योग्य उपयुक्त हो, ठीक है ना। Water suitable for drinking is called potable, वह पीने योग्य पानी कहलाता है। यानी ऐसे उपयुक्त वाटर जो पीने के लिए हो उसे हम क्या कहेंगे, पोटेबल वाटर, यानी पीने योग्य पानी। Fact to know, sea water is not fit for drinking, जो समुद्री पानी होता है यानी समुद्र का पानी पीने योग्य नहीं होता है। एज इट इज़ साल्टी, क्योंकि यह कैसे होता है, साल्टी, या साल्टी होता है, इसलिए समुद्र का पानी पीने योग्य नहीं होता है, ठीक है। अब आता है आपका skill test. Skill test, cross the activity that make water dirty and unfit for drinking, यानी ऐसे आपको एक्टिविटीज़ को जो पीने योग्य पानी को नहीं बना, अनफिट द ड्रिंकिंग, यानी जो पीने योग्य पानी ना हो, ठीक है ना, उसे हम क्या करेंगे, उस एक्टिविटीज़ को हम क्रॉस के थ्रू शो करते हैं, ठीक है ना। Activity that make water dirty, यानी ऐसी एक्टिविटी जो पानी को पीने योग्य नहीं बनाते, उसे हम क्रॉस करके शो करेंगे। देखिए फर्स्ट में ये जो पॉन्ड है, ठीक है ना, ये देखिए इसमें कोई भी चीज़ें ऐसा नहीं हो रहा है जिससे पानी को गंदा किया जा रहा हो, तो फर्स्ट डायग्राम आपका सही है, इसमें आप क्रॉस नहीं करेंगे। सेकंड में देखिए सारे वेस्ट चीज़ों को इस पानी में डाला जा रहा है, यानी ये क्या होना चाहिए, ये क्रॉस होना चाहिए, ऐसे क्रॉस लगा दीजिएगा पेंसिल से। ओके, चलिए अगला डायग्राम पे आते हैं अब हम। इसमें देखिए एनिमल्स को क्या किया जा रहा है, नहलाया जा रहा है, ये भी पानी को पीने योग्य नहीं बनाएगा, ठीक है, क्रॉस। इसमें देखिए ये भी, इसमें कुछ भी गंदगी नहीं, उससे बोट चल रहा है ना, ये ठीक है। इसमें देखिए कपड़े धुले जा रहे हैं, ये, ये पानी को ख़राब कर देगा, ठीक है ना, ये पीने योग्य पानी नहीं बनाएगा, ठीक है। ये इस तरीके आप भी पेंसिल से कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब लास्ट पैराग्राफ आते हैं, सेव वाटर, पानी की बचाव, ठीक है ना, पानी का जो बचाव होता है। Water is previous precious, water बहुमूल्य है, सो इसलिए we should not waste it, इसे हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। नेवर लीव, कभी भी लीव छोड़ना नहीं चाहिए द टैप रनिंग, यानी कि जब टैप खुला हो, ठीक है ना, रनिंग में हो, पानी आ रहा हो, तो उसे भी कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। वाइल, जबकि यू आर ब्रशिंग, जब आप ब्रश कर रहे होते हो, तो अपने दांतों को ब्रश कर रहे होते हो एंड वॉशिंग, अपने हाथ को धुल रहे हो, तो पानी को खुला नहीं रखना चाहिए, टैप को खुला नहीं रखना चाहिए, क्योंकि वो पानी वेस्ट होता रहता है, ठीक है ना। Use bucket for bathing instead of shower, shower के बजाय आप जो है बकेट का यूज करिए जब आप बाथिंग कर रहे हो, स्नान कर रहे होते हो तो बकेट, क्योंकि शावर जब आप ऑन करते हैं तो पानी वेस्ट ही होता है, ठीक है, इसलिए शावर की जगह आप बकेट का यूज करिए। पॉइंट आउट थ्री में use left over water from bottle, देखिए या बोतल में या बकेट में जो पानी बचा रहे उसे हम टू वाटर द प्लांट, पौधों को देने के लिए यूज करें, यानी उसको वाटर जो है पौधों में डाल दिया जाए, ठीक है ना, उसे गिराया ना जाए, उसे वेस्ट ना किया जाए, ठीक है ना। यानी ऐसे बचे हुए पानी जो बॉटल में हो या बकेट में हो उसे पौधों को दे दिया जाए, ठीक है ना, टू वाटर द प्लांट, यानी पौधों को पानी देने के लिए करना चाहिए। तो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हमने आपको पेज नंबर 64 एक्सप्लेन किया है। इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल केयरफुली सुनिएगा और लाइन टू लाइन इसे आप फॉलो कीजिएगा। Okay, thank you.